वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो बिल्कुल भी व्यूज पाने के लिए नहीं बनाई जा रही है और ना ही आप बच्चों को मोटिवेट करने के लिए। वो बात अलग है, इस सत्य को सुनकर आप खुद ही मोटिवेट हो जाएंगे। मिड टर्म एग्जाम्स का असली सत्य है क्या? क्योंकि टेंथ और ट्वेल्थ के बच्चे ये बखूबी तरीके से जानते होंगे कि इन एग्जाम्स के मार्क्स उनकी फाइनल मार्कशीट में बिल्कुल नहीं जुड़ेंगे। और बहुत सारे प्राइवेट स्कूल्स जो हैं वो नाइन्थ और इलेवेंथ में भी इन मार्क्स को फाइनल एग्जाम्स में नहीं जोड़ते। यानी अगर आप फाइनल एग्जाम में पास हो जाते हो तो आप पास हो गए, भले ही आप मिड टर्म एग्जाम में कितने भी नंबर लेकर आए हो। कुछ प्राइवेट है, ज्यादा नहीं। तो लेने वाले को पता है कि मिड टर्म एग्जाम्स वेस्ट है, पेपर देने वाले को पता है कि मिड टर्म एग्जाम्स वेस्ट है, तो ये हमारे करिकुलम का हिस्सा बनाया ही क्यों गया? क्यों सदियों से चलता आ रहा है एक मिड टर्म एग्जाम्स? हर सितंबर अक्टूबर के महीने में हर एक स्कूल जितना सिलेबस कराया जाता है उसका टेस्ट क्यों लेता है? समझदार व्यक्ति समझता है क्यों लिया जाता है। मैं यहां पर आज आया हूं यह सत्य बताने के लिए जो मैं पिछले 18 सालों से ये देख रहा हूं कि मिड टर्म एग्जाम्स क्यों देने जरूरी हैं और अच्छे से देने क्यों जरूरी हैं। टेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों की खासकर बात करूं तो उनका एटीट्यूड इन एग्जाम्स को लेकर बहुत लीनियंट होता है, जो कि मेरे हिसाब से गलत है। यह बात सत्य है कि मार्क्स नहीं जुड़ेंगे, लेकिन यह आपका एटीट्यूड रिप्रेजेंट करता है कि आपको दिया हुआ काम आपने सही तरीके से नहीं किया, और ये कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं आपके फाइनल मार्क्स में भी ये चीज शो होगी, दर्शाई जाएगी, दिखेगी। आप भले ही इससे कितना भी पीछे हटो कि सर मैं आखिरी के तीन महीने मेहनत करके अच्छे नंबर ले आऊंगा, हो सकता है, लेकिन आपका एटीट्यूड इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में और उससे आगे भी शायद ही ऐसे ही रहने वाला है। तो मैं आज आपको कुछ पॉइंट्स के बारे में बताऊंगा कि मिड टर्म एग्जामिनेशन आप बच्चों के लिए, भले ही मार्क्स जुड़ें या ना जुड़ें, आप बच्चों की ग्रोथ के लिए कितने इंपॉर्टेंट हैं। तो आओ शुरू करते हैं। मैं अगर पहला पॉइंट की बात करूं, सबसे पहला पॉइंट की अगर प्यारे बच्चों में बात करूं, सबसे पहला पॉइंट है हमारा एटीट्यूड। देखो सिंपल सी बात है, आज मेरे हिसाब से इस वीडियो को देखने वाले मैक्सिमम जनता जो होगी, मैक्सिमम बच्चे जो होंगे, उन वो कोई काम नहीं कर रहे होंगे। उनके पेरेंट्स पैसा लगा रहे हैं आपके ऊपर और आपको सिर्फ एक ही काम दिया हुआ है, पढ़ना।
और कोई काम मेरे हिसाब से आपके पास नहीं होगा, और अगर थोड़ा बहुत हुआ भी तो चलता है यार, इतना हमारे जितना तो नहीं होगा। <laughs> ठीक है, चलो मैं वो डिस्कस करने नहीं आया हूं। तो अगर आपके पास कोई काम नहीं है, सिर्फ एक काम है पढ़ाई करने का, और उसमें भी हम अपने अच्छे एफर्ट्स नहीं डाल रहे हैं, तो ये हमारा एटीट्यूड रिप्रेजेंट करता है। क्योंकि आज हम पढ़ाई से दिल चुरा रहे हैं, कल हम नौकरी से दिल चुराएंगे या अपने बिजनेस से मन चुराएंगे, और हो सकता है हम अपने लाइफ पार्टनर से भी मन चुराएं, अपनी फैमिली से भी झूठ बोलें और अपनी फैमिली को भी उस एटीट्यूड से अटेंशन ना दें जो वो डिजर्व करते हैं। और ये बिल्कुल सत्य है, बिल्कुल सत्य है। ये आपका एटीट्यूड है, डेडिकेशन है। आज फॉर एग्जाम्पल मुझे कोई काम दिया जाता है करने के लिए, मैं उसको पूरी शिद्दत से करता हूं, भले मैं उसमें अच्छा हूं या नहीं हूं। अगर आप मुझे आप डांस भी करने को बोलोगे या मुझे गाना गाने को कहोगे, मैं अगर बिल्कुल वर्स्ट हूं गाना गाने में तो भी मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा उसको करने के लिए, क्योंकि मेरे पास एक ही काम है। आपके पिताजी, आपकी माताजी, आपके बड़े भैया, आपके आस पड़ोस में रहने वाले आपके रिश्तेदार सब डेडिकेटेडली अगर काम कर रहे हैं तो आपका भी कर्तव्य है डेडिकेटली काम करने का। तो ये Mid Term Exam आपके सामने एक टास्क है, तो वो एटीट्यूड दिखाएगा कि how lenient you are. If you are not lenient, या आप लीनियंट नहीं बनना चाहते, कमर सीधी करो और तैयारी करो। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट है बेटा प्रिपरेशन। प्रिपरेशन, एक सेकेंड, प्रिपरेशन हम अभी क्यों पढ़ रहे हैं, खासकर टेंथ और ट्वेल्थ या नाइन्थ और इलेवेंथ की भी बात कर लें, नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ। अगर मुझे पता आपका फाइनल गोल फाइनल एग्जाम्स है, मान लिया अभी कितने चैप्टर आ रहे हैं, मान लेते हैं मैथ्स की आधी किताब आ रही है या साइंस की आधी किताब आ रही है, आपको नहीं लगता कि अगर आप Mid Term Exams की इतनी भयंकर तरीके से तैयारी करोगे तो आपकी आधी किताब कॉन्क्रीट तरीके से तैयार हो जाएगी? और यही असली सत्य है Mid Term Exams लेने का, कि आधा जितना पढ़ लिया उसको हम समेट लें, उसकी हम पक्के से तैयारी कर लें कि ताकि फाइनल एग्जाम में उसको इतने अच्छे से देखने की कोई ज़रूरत ना हो। इसका एक एग्जाम्पल देता हूं। जितने भी बच्चे हैं कहीं ना कहीं आईआईटी करेंगे, कहीं ना कहीं नीट करेंगे, कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं आईपी की तैयारी करेंगे, बहुत सारे बच्चे तो सीयूईटी के एग्जाम में बैठेंगे, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। कोई आ, कोई आपका फाइनेंस में जाएगा, कोई आपका एक्चुअल साइंस लेगा, बहुत सारे वाइड वैरायटी के कोर्सेज हैं और सब में कहीं ना कहीं फाउंडेशन या एंट्रेंस होती है। उसका सिलेबस सुनोगे तो हिल जाओगे। सीयूईटी की मैथ्स का सिलेबस सुनोगे तो लगभग लगभग चालीस चैप्टर है, डोमेन को छोड़कर।
जो नाइन्थ वाले बच्चे उनको भी आगे जाके सीयूईटी देना है। तो आप मुझे बताओ, अगर हम आज मात्र 12 चैप्टर एक साल में प्रिपेयर नहीं कर पा रहे, तो यहाँ पर 3 महीने मिलते हैं आपको इतने सारे सिलेबस को कवर अप करने के लिए, रिमाइंड करने के लिए, रिवाइज करने के लिए, प्रिपेयर करने के लिए। तो फिर वही बात आती है एटीट्यूड, प्रिपरेशन, प्रिपेयर करने की हैबिट। स्टार्ट प्रिपेयरिंग टुडे, आज ही आप प्रिपेयर करना शुरू करें। Mid term exams एक वरदान है, श्राप नहीं है, एक बर्डन नहीं है, एक वरदान है। क्यों? क्योंकि वो हमारे को पहले ही आईना दिखा देगा कि किस रफ्तार से मुझे आने वाले महीने में और काम करना है। जो बच्चे अच्छे नंबर लेकर आना चाहते हैं वो। Got it? चौथा, तीसरा, तीसरा है रिजल्ट। अब आप बोलोगे सर रिजल्ट तो मायने रखता ही नहीं। तो अगर हम, मैं, ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, मैं गलत भी हो सकता हूं, अगर हम जिस चीज का रिजल्ट मायने ही नहीं रखता, हम उसको इतनी शिद्दत से पढ़कर, इतनी इंपॉर्टेंस देकर, इतनी मेहनत कर कर पढ़ रहे हैं, तो सोचो आपका एटीट्यूड जो चेंज होगा toward studies, toward hard work, toward मेहनत, तो फाइनल एग्जाम जिसके मार्क्स लिटरली, अ, आपके, अ, मैटर करेंगे, तो उसमें आप कितनी मेहनत करने वाले हो। तो मैं अपने हर ऑफलाइन पेड बैच यूट्यूब के बच्चों से ये दरखास्त करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ बी सीरियस। ये Mid Term Exams हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सर हमारा तो सिलेबस ही नहीं हुआ, हमारे स्कूल में 7 चैप्टर आ रहे हैं, किसने कहा है 7 के 7 चैप्टर करके बैठ? किसने नहीं बोला। आपको अपने लेवल की तैयारी करनी है, पड़ोसी के लेवल की नहीं। आपको अपने आप से जीतना है, किसी और से नहीं। Mid Term Exams में अगर 7 चैप्टर आ रहे हैं मेरे प्यारे बच्चों, तो आपको अगर लगता है कि मैं 5 बहुत अच्छे से कर पाऊंगा, मान लो पेड बैच में वो टॉपिक नहीं हुआ एग्जाम्पल के तौर पर, क्योंकि सबका करिकुलम अलग है, किसी का सर्कल आ रहा है, किसी का नहीं आ रहा, किसी का ट्रायंगल आ रहा है, किसी का नहीं आ रहा, किसी का फिजिक्स में वो वाला पार्ट आ रहा है, किसी का नहीं आ रहा। अब टीचर ने तो एक लिमिटेड पोर्शन पढ़ाया होगा कोचिंग सेंटर में या स्कूल के अंदर, जैसे भी है, तो 5 चैप्टर आपको आते हैं, या टीचर ने सातों करा दिए लेकिन तुम्हारे भेजे में अभी सिर्फ 5 घुसे हैं। प्रिपेयर देम, छोड़ दो दो को, लेकिन ये प्रिपेयर ऐसे होने चाहिए, ऐसे होने चाहिए कि फाइनल्स में इतनी मेहनत ना करें। उसका कोई फायदा नहीं है कि कल मेरा मैथ्स का एग्जाम है और हम बस पेज पलटाए जा रहे हैं, टेम्परेरीली प्रिपेयर कर रहे हैं कल के एग्जाम के लिए या आने वाले मैथ्स के Mid Term Exam के लिए, और बोर्ड में फिर से हमें इतनी ही मेहनत करनी पड़ेगी, टाइम वेस्ट। फिर आपके लिए Mid Term Exam एक श्राप है।
वरदान उसी बच्चे के लिए है क्योंकि इस समय स्कूल का सिलेबस रुक जाता है, ट्यूशन का सिलेबस रुक जाता है, ना वो आगे बढ़ते हैं ना कोचिंग सेंटर्स आगे बढ़ते हैं, मोस्टली नहीं बढ़ते आगे, मैं भी नहीं बढ़ता आगे। अब वहां पर अगर मान लो एपी चैप्टर आ रहा है तो एपी चैप्टर को इतने शार्पली कर लो, एनसीईआरटी, पीके गर्ग, आरएस अग्रवाल, ओएसआर की बुकलेट, science and fun से बुकलेट जो खरीदी हुई है आपने सब पढ़ ली एपी चैप्टर की, इतना पढ़ लिया एपी चैप्टर, नहीं छोड़ के चले गए ट्रिग्नोमेट्री, छोड़ दिया, छोड़ के चले गए ट्रायंगल, लेकिन मैंने पहले पांच चैप्टर इतने क्रिस्प तरीके से पढ़ लिए कि बोर्ड एग्जाम में मैं सिर्फ और सिर्फ आधा घंटा पौना घंटा अगर बैठकर अपने डाउट डाउट जो मुझे इस समय मुश्किल लग रहा था वो पढ़ लूं तो मेरा चैप्टर प्रिपेयर। फिर इतनी शिद्दत से मैं नहीं पढ़ूंगा पूरे साल इस चैप्टर को। इस एटीट्यूड से अगर आप mid term exam पढ़ोगे तो वो आपके लिए वरदान है, श्राप नहीं है। और हम आपके साथ सदैव हैं, चाहे वो आप पेड बैच के बच्चे हो, चाहे आप ऑफलाइन के बच्चे हो, चाहे आप मेरे यूट्यूब के बच्चे हो, मैं सदैव आपके साथ हूँ, पूरी टीम सदैव आपके साथ है। अगला चैप्टर मेरा अर्थमेटिक प्रोग्रेशन टेंथ का आ रहा है, लाइन्स एंड एंगल्स अभी मैंने नाइन्थ का डाला है, इलेवेंथ का मैं ट्रिग्नोमेट्री लेकर आने वाला हूँ और ट्वेल्थ का मैं चैप्टर नंबर फाइव लेकर आने वाला हूँ। वन शॉट्स एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी हम लोग करते हैं लाइव आकर, आपको पता ही है टेंथ क्लास के बच्चों को तो करते हैं, और बाकी सब में तो मैं क्लास के अपने लेक्चर के अंदर ही एक्स्ट्रा क्वेश्चन डाल रहा हूँ। बाकी फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो कि सर ये प्रॉब्लम है मेरी, अपार्ट फ्रॉम पढ़ाई। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है, स्टे मोटिवेटेड, कमर सीधी करो, ठान लो कि भैया mid term exam फोड़ दूंगा। आपने mid term exam फोड़ लिए, आपका एटीट्यूड इतना बढ़िया हो जाएगा, आपकी तैयारी में इतना दम आ जाएगा, कॉन्फिडेंस आ जाएगा और आपका रिजल्ट इतना ओरिएंटेड हो जाएगा कि भैया अभी तो इस मार्क्स जुड़ने नहीं तो मेरे इतने बढ़िया नंबर आ गए, तो सोचो मैं फाइनल एग्जाम में क्या करने वाला हूं। इस एटीट्यूड से, इस जज्बे से आपने ये बोर्ड का mid term exam, चाहे वो बोर्ड हो चाहे वो नॉन बोर्ड हो, mid term exam देना है। प्लीज़ बाकी सीनियर्स की बातों में मत आओ, अरे छोड़ यार कुछ नहीं होता इन पेपरों का। होता है, चाहे वो पेपर पे ना हो, आपके रिजल्ट में ना आए, लेकिन आपकी बॉडी लैंग्वेज में बहुत फर्क पड़ेगा। यकीन मानो बॉडी लैंग्वेज में बहुत फर्क आ जाएगा। क्या मोटिवेशन आएगा ना जब आप मैथ्स में इतने अच्छे नंबर लेकर आ रहे हो, या जो आप चैप्टर पढ़ के गए वो सारा आपका ठीक था। सर नंबर तो अच्छे आएंगे नहीं ना क्योंकि दो चैप्टर तो आपने छुड़वा दिए, मैंने मान लिया कि दो चैप्टर आपने छोड़ दिए, लेकिन जो पांच कर कर आए उसमें देखो उसमें कितने पानी में हो। आपकी औकात भी तो सामने आ रही है कि क्या प्रिपेयर करने का तरीका ठीक है मेरा या नहीं है, क्या मुझे स्ट्रैटेजी चेंज तो नहीं करनी। हम इसको लीनियंट देख के देंगे तो आप सीधा जाकर अटेम्प्ट कर रहे हो फाइनल एग्जाम, तो पता कैसे चलेगा। तो इसी तरीके से मिड टर्म, इसी तरीके से pre board, very important very important very important. I rest my case. तो मैं आपको बता रहा हूं mid term exams आपके लिए एक वरदान है।
जल्दी मिलूंगा लेक्चर्स में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day, stay motivated. कहा था ना मोटिवेट हो जाओगे। बाय।